मैंने आपको पहले ये वाली रेमेडी दी, अभी दूसरी रेमेडी दे रहा हूँ। दिए वाला उपाय ना पूछ पूछ के पूछ पूछ के परेशान करके रखे हो, और बार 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 एक ही चीज को एक ही चीज को रिपीट करते हैं, सर ये दिक्कत वो दिक्कत। तो आज ना जितने भी प्रश्न हैं उन सारे प्रश्नों का बंडल बना के आज आप लोगों के सामने रख रहा हूँ और सबके आंसर दे रहा हूँ। किसी का कोई प्रश्न ही नहीं रहेगा। उसके बाद भी अगर कोई प्रश्न रहा तो फिर भगवान शिव मालिक, मैं नहीं जानता। अब दिया आपको जलाना कैसे है, धन को आकर्षित करना है, माँ लक्ष्मी की कृपा चाहिए, धन को आकर्षित करना है, माँ लक्ष्मी की कृपा चाहिए। अगर आपकी कोई मनोकामना है वो पूरी नहीं हो रही है, कोई व्यक्ति आपका पैसा नहीं दे रहा है या आपका पैसा कहीं फंसा हुआ है, कर्ज में डूबा हुआ है, आप आर्थिक स्थिति से बहुत ज्यादा परेशान हैं या किसी भी प्रकार का पैसों से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत आ रही हो, यहाँ पे सिर्फ बात होगी माँ लक्ष्मी की। पैसा आ नहीं रहा है, पैसा अननेसेसरी खर्च हो रहा है, ठीक है, कर्ज बढ़ता जा रहा है, इन सब चीजों के लिए आज ये दिए वाला उपाय दे रहा हूं। बहुत सारे लोग मुझे कॉपी कर रहे हैं। मैंने देखा है कि स्वर विज्ञान में दिए वाला उपाय, और ये दिए वाला उपाय मेरे गुरु ने मुझे दिया था, मैंने उसको बहुत अच्छे से फॉलो किया। उसके बाद फिर मुझे लगा, मैंने गुरु आदेश से पूछा कि क्या मैं जन कल्याण के लिए उसको बता दूं। गुरु ने पहले बोला रुक जाओ, मैं रुक गया। फिर कुछ दिन के बाद मैंने गुरु से पूछा क्या मैं जन कल्याण के लिए उसको दे दूं। गुरु ने कहा दे दो, मैंने दे दिया। और यह उपाय ये मेरे गुरु ने बताया था और ये उपाय मैंने बताया। उसके बाद अभी आप देखना यूट्यूब में जितने भी लोग मिलेंगे सब दिए वाला उपाय, कपूर जलाओ, ये जलाओ, सब जलवाते थे, मगर उसमें डालना क्या था किसी को नहीं पता था। अब उन्होंने ये दिया तो भाई हम भी गुरु तो गुरु, मेरे गुरु को मैंने बताया तो गुरु ने कहा एक कदम और आगे बढ़ जाओ। पहले कीपैड वाला मोबाइल चलाते थे, फिर कलर वाला आया, अब एंड्रॉइड आ गया तो तुम भी एंड्रॉइड में आ जाओ। मतलब एग्जाम्पल दे रहा हूं, अपडेट हो जाओ तो थोड़ा और अपडेट कर दो। तो जिनको रिजल्ट नहीं मिल रहा था मिलने लगेगा, और जिनको मिल रहा था और सोने पे सुहागा मिलेगा। अब देखना फिर लोग इसको सुनेंगे, फिर उस पे वो एक चीज ऐड कर देंगे, यकीनन ऐड कर देंगे। मुझे लगता है बहुत अच्छा लगता है। क्यों अच्छा लगता है कि एटलीस्ट अगर दस रुपए का दिया जलाने से किसी के जीवन में दस हजार का फायदा होता है तो क्या दिक्कत है। आप लोगों को फिर कह रहा हूं, पाँच सौ लोग बैठे हो, जितना हो सके स्वर विज्ञान को फैला दो, जितना हो सके। यकीनन परमात्मा भगवान शिव क्या देखते हैं मालूम है? आप देखो, यहाँ पे आप फ्री वेबिनार में बैठे हो, कभी मैंने नहीं कहा कि आप लोग मुझे कुछ पैसे दो, कभी नहीं कहा। तो उसके बदले में आपको क्या देना है? एक तो thank you, वो देना ही है, और दूसरा आपको लोगों की मदद करनी है। वो आपके लिए एक गुरु दक्षिणा के तौर पे हो जाएगी कि सर ने हमें ये ज्ञान दिया, इस ज्ञान को हम फ्री में नहीं लेंगे, हमने इस ज्ञान को आगे बढ़ा दिया, हमने पचास, सौ, दो सौ, तीन सौ लोगों को ये ज्ञान आगे बढ़ा दिया। यकीनन वो आपके लिए बहुत यूजफुल हो जाएगा और वो उपाय आपके काम करेगा। कुछ लोगों को रिजल्ट क्यों नहीं मिलते हैं, मैं इसका कारण बताता हूँ। कुछ लोग क्या सोचते हैं मालूम है? अच्छा ये वीडियो मैंने देखी, अब मैं इसको फॉलो करता हूँ, यार मुझे तो फायदा हो रहा है, मैं अपने दोस्त को नहीं बताऊंगा। क्यों? मैं पचास हजार कमा रहा हूँ, उसको बता दूंगा तो वो एक लाख कमाने लगेगा, तो उसी दिन उसका ग्राफ गिरना चालू हो गया। क्यों? क्योंकि तुम तेरे तू तेरे भाग्य का कमा रहा है, वो उसके भाग्य का कमाएगा। मैं जो उपाय बताता हूं, मैं बता देता हूं, मुझे दिक्कत नहीं है, क्योंकि मुझे मालूम है कि मेरे भाग्य में जो लिखा है वो भगवान शिव देंगे ही देंगे, वो ले नहीं सकते। और मेरे भाग्य में अगर नहीं लिखा है, मैं कितना भी सर पटक लूं, वो नहीं देने वाले। ये सभी को पता है, परंतु मांगना पड़ता है, और मांगने के साथ साथ एहसानमंद होना पड़ता है कि आप एहसानमंद तो हो जाओ थोड़ा सा। तो यूनिवर्स के इस दुनिया में हर चीज पर्याप्त से ज्यादा है, इस दुनिया में किसी भी चीज की कमी नहीं है। इस दुनिया में पानी पर्याप्त से ज्यादा है, जमीन पर्याप्त से ज्यादा है, पैसे भी पर्याप्त से ज्यादा है, परंतु हमारे अंदर में एक छोटा सा चोर बैठा है। कौन सा चोर मालूम है? कि मेरा पड़ोसी मेरे से ज्यादा अमीर ना बन जाए, मेरा दोस्त मेरे से ज्यादा, मेरा रिश्तेदार मेरे से ज्यादा वो ना बन जाए। और हम चीजों को छुपाते, जिस दिन ये बात छुपाने लगे ना, उस दिन समझ लो गड़बड़ होने लगी। जिस प्रकार एक मटके में पानी भरा हुआ है, जिस प्रकार एक मटके में पानी भरा हुआ है और उस मटके के पानी को आप यूज ना करें, काफी दिन तक रहने दीजिए, क्या होगा? वो मटके का पानी खराब हो जाएगा, वो किसी काम का नहीं आएगा, ना तो वो पीने के काम आएगा, ना तो वो कपड़े धोने के काम आएगा, ना वो बर्तन धोने के काम आएगा। क्यों? क्योंकि उसमें कीड़े लग जाएंगे। और अगर उस मटके के पानी को आप खाली कर दो और उसमें फिर से नया पानी डाल दो, फिर खाली कर दो, फिर से नया पानी डाल दो, वो पानी दिन ब दिन बढ़ता चला जाएगा। तो ये वही चीज है। मेरे गुरु ने मुझे एक ही चीज कही थी, जो तुझे देना है दे देना, कोई दिक्कत नहीं है। तो जो जो रेमेडी तू देगा वो फायदा करेगी, और जब ऐसा लगेगा कि लोग कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, एक और एक्स्ट्रा दे देना, उससे तुम एक कदम आगे चले जाओगे। क्यों? छुपाओगे तो जीवन भर तुम्हारे मन में आत्मग्लानि रहेगी। और बोल दोगे तो ज्ञान ऐसी चीज है, ज्ञान ऐसी चीज है जितना बांटते हैं ना उतना बढ़ती चली जाती है। ये सभी को पता होगा, जो टीचर होंगे ना उनको बहुत अच्छे से पता होगा कि जितना ज्यादा ज्ञान आप बांटोगे बांटोगे ना उतना ज्यादा आपका ज्ञान बढ़ता है। और उसी प्रकार एक चाकू है, जंग लगा हुआ चाकू, उसको पत्थर में जितना घिसोगे ना उतना ज्यादा वो तेज होता है। और अगर आप बोलोगे अरे घिसना ही नहीं है, ये ज्ञान मुझे मिल गया, मैं इतने तक ही सीमित रहूंगा, जीवन में कभी कुछ नहीं मिलने वाला। तो मेरे इतना बड़ा लेक्चर देने का मतलब क्या था, समझ में आया? अगर नहीं आया तो बहुत अच्छी बात है, नहीं आया तो भी बहुत अच्छी बात है। तो ठीक है, आया तो यूज कर लेना स्वर विज्ञान को। आप अपने फ्रेंड्स, अपने रिलेटिव्स, दोस्तों, यारों को पहुंचाओ कि भैया तू इसको एक बार तो सुन ले, एक बार सुन ले, तेरे तेरे को अच्छा लगेगा तो ठीक है, नहीं लगेगा तो छोड़ देना। यकीनन अगर भगवान शिव की उस, उसके ऊपर कृपा हुई और उसका भाग्य बदलने वाला होगा तो वो जरूर उसको सुनेगा। और अगर उसके ऊपर कृपा नहीं होने वाली रहेगी ना तो वो क्या बोलेगा, ए फालतू की बातें हैं इसके, क्योंकि उसके सर पे क्या मंडरा रहा है, राहु। राहु मंडरा रहा है। राहु मंडराएगा तो क्या बोले, ये सब फालतू की बातें, आज के लोग बेवकूफ बनाते हैं, ये सब चोचलेबाजी है, धंधा बना के बैठे हैं। क्यों? क्योंकि उसके सिर पे क्या घूम रहा है, राहु। ये नॉर्मल है। कृपा वहीं आती है, भगवान की ब्लेसिंग्स वहीं आती है जहां पर जब उसका समय आता है। कई बार मुझसे कई लोग कहते हैं कि सर मैंने आपकी वीडियो ना तीन चार महीने पहले देखी थी, मुझे लगा बकवास है, अब समझ में आता है कि अरे चार महीने पहले अगर मैं फॉलो कर लिया होता तो आज शायद मैं कहीं और होता। बहुत सारे मेरे तो कई पेड स्टूडेंट्स कहते हैं सर मैं आपको डेढ़ साल से फॉलो कर रहा था, मैंने आपकी दो चार वीडियो देखी, मुझे लगा ये फालतू की बात करते हैं, आज समझ में आ रहा है कि उस समय अगर फॉलो कर लेता तो आज मैं जितना पैसा कमाया आज मैं उससे चार गुना कमा लेता। क्यों? क्योंकि प्रभु कृपा। तो यहाँ पर जितने लोग जुड़े हैं ना, यहाँ जितने लोग जुड़े हैं उन सबके ऊपर भगवान शिव की ब्लेसिंग है। कहीं ना कहीं आप भगवान शिव को मानते होंगे तभी जुड़े, नहीं तो नहीं जुड़ेंगे, ये तो पक्की बात है। कहीं ना कहीं अंदर में एक छोटी सी आस्था होगी शिव को लेके, तभी जुड़े हैं, नहीं तो नहीं जुड़ते। आप देख लेना, हमारे ग्रुप में कितने सारे लोग हैं, कम से कम नहीं नहीं में तो चार पांच ग्रुप को मिला के अराउंड पंद्रह हजार लोग हैं, और पांच सौ लोग ही बैठ पाते हैं। और गलती से किसी का नेटवर्क चला गया, वो बेचारा अपना सर पटकते रहता है कि अरे यार अब तो पांच सौ के ऊपर तो हो ही नहीं सकते, बट आगे चल के मैं इसको बढ़ा दूंगा, इसको हम एक हजार कर देंगे आगे चल के। मैं अगर पंद्रह सौ भी कर दूंगा ना तो पंद्रह सौ लोग बैठ जाएंगे, मुझे इतना यकीन है। तो चलो मुद्दे की बात करते हैं, बहुत ज्ञान हो गया। बस एक लाइन में बात, आप ज्यादा से ज्यादा लोगों को वीडियो शेयर करिए, मेरे लिए मत करिए भैया, अपने लिए करिए। आप अपने जीवन में कुछ अच्छा करना चाहते हैं तो एटलीस्ट कोशिश करिए कि मैं पाँच लोगों की मदद करूँ, मैं दस लोगों की मदद करूँ। अब वो मदद वो भले वो ले ना ले अलग मैटर है, बट देने में क्या जाता है, कुछ नहीं जाता। तो अब क्या करना है, आपको लेना है, अब मुद्दे की बात कर लेते हैं, दिए वाला उपाय जो हम बोलते हैं। आपको लेना है एक पीतल का, आपको लेना है एक तांबे का दीपक। अभी तक हम पीतल में चल रहे थे, अब थोड़ा अपडेट कर लेते हैं। अगर किसी के पास पीतल का है तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। आपको लेना है एक इस मेटल का दीपक, अगर तांबे का ले ले तो अति उत्तम। उसमें घी लेना है। सामग्री क्या क्या लेनी पहले लिख लो, ये आपके आगे भी काम आएगा। तांबे का दीपक, घी, चुटकी भर दालचीनी पाउडर और छोटा सा टुकड़ा भीमसेनी कपूर का। ये सामग्री आपको लेनी है, ठीक है। उसके बाद आप दी, दीपक लीजिए, उसमें आप बत्ती डालिए। अब यहाँ पे एक बात आती है, सर बत्ती गोल वाली होगी या लंबी वाली होगी? तो आपको बत्ती जो मर्जी है वो लगा लो। लंबी लगाओगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा, और गोल लगाओगे तो वो क्या है, इधर उधर होके लुढ़क जाती है, वो गिर जाती है। तो लंबी बत्ती ले लीजिए। फिर कई लोग बोलते हैं सर दिशा कौन सी रखें, ईस्ट साउथ नॉर्थ वेस्ट। अरे जो दिशा में रखना है वो रख लो, उसमें दिशा का कोई टेंशन नहीं है। यहाँ पे छोटे छोटे क्वेश्चन आते हैं, वो मैं क्लियर कर दिया। अब आपको करना क्या है, आपने दीपक तैयार कर लिया। यहाँ गलती क्या करते हैं मालूम है? दीपक लिए, आपने घी डाला, दालचीनी पाउडर कहाँ डालना है मालूम है? दालचीनी पाउडर आपको बत्ती के मुख में डालना है। और लोग क्या करते हैं, घी में मिला देते हैं। ज्ञानी, ये वाला उपाय मैंने नहीं बताया था, ये उपाय उनको रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो जो दीपक है, जो दिया आपने लिया है, दिए में जो बत्ती होती है, बत्ती के मुख पे जहाँ पे जोत जलेगी उस पे आपको चुटकी भर दालचीनी पाउडर डालना है और छोटा सा टुकड़ा भीमसेनी का उसी में ही रखना है, क्योंकि आप शुक्र को इनहेंस कर रहे हो। समझ में आ रहा है? जो बत्ती है, एग्जाम्पल के तौर पे, एक मिनट मैं पेन से बताता हूँ। मान लीजिए ये बत्ती है, ठीक है। तो इस बत्ती के ऊपर आपको चुटकी भर दालचीनी पाउडर डालना है और इसी के ऊपर एक छोटा सा भीमसेनी कपूर का टुकड़ा डालना है। फिर आपको लंबी गहरी सांस लेनी है। सांस को चेक करना कौन सा स्वर चल रहा है, राइट या लेफ्ट। अब यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है कि सर अगर लेफ्ट चला तो नहीं जलाएँ क्या, राइट चला तो नहीं जलाएँ क्या, कुछ नहीं है। जो चल रहा है उसी स्वर में चलाइए। लंबी गहरी सांस लीजिए। अगर आपका सूर्य स्वर चल रहा है, लंबी गहरी सांस लीजिए, सांस को होल्ड करिए और प्रार्थना करिए कि इस दीपक को जलाने से मैं अपने जीवन में दसों दिशाओं से धन को आकर्षित कर रहा हूँ। ये तो आपको धन आकर्षित के लिए। अब मान लो कोई व्यक्ति आपका पैसा नहीं दे रहा है, तो आप क्या बोलेंगे, इस दीपक को जलाने से एक्स वाई जेड मुझे पैसा वापस कर रहा है।
ठीक है, ये मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ। इस दीपक को जलाने से एक्स वाई जेड मेरा पैसा वापस कर रहा है। इस दीपक को जलाने से मेरा जॉब में प्रमोशन हो रहा है। इस दीपक को जलाने से मेरे घर में दसों दिशाओं से सुख शांति समृद्धि आ रही है। तुम चाहते क्या हो वो देख लो, और उस दीपक को आपने कहना है। ग्यारह बार आपको बोलना है, लंबी गहरी सांस लेना, सांस को होल्ड करना, फिर सांस बाहर निकाल देना, फिर लंबी गहरी सांस लेना, आप प्रार्थना करना दीपक से, फिर सांस को बाहर निकाल देना। तो ग्यारह बार ऐसा बोलना। उसके बाद उस दीपक को आप प्रज्वलित करेंगे स्वर के माध्यम से। तो जो स्वर चल रहा है, जो स्वर चल रहा है, अगर राइट सर राइट नोस्ट्रल आपका सूर्य स्वर चल रहा है तो माचिस को राइट हैंड से जलाएँगे, अगर लेफ्ट चल रहा है तो माचिस को लेफ्ट हैंड से दीप को प्रज्वलित करेंगे। और अपने घर के साउथ ईस्ट में रखना है। ये बहुत सिंपल सा है। अब इसको मैं चार लाइन में क्लियर कर देता हूं। आपको घी का दीपक लेना है, दालचीनी पाउडर, भीमसेनी कपूर लेना है, पीतल का दीपक होगा। लंबी गहरी सांस लेनी है सगुण में, प्रार्थना करना है उस दीपक से, जो आपकी प्रार्थना है वो प्रार्थना करें, ग्यारह बार प्रार्थना करें। जो स्वर चल रहा है उस स्वर के माध्यम से उस दीपक को प्रज्वलित कर दें घर के साउथ ईस्ट में। कई लोग बोलते हैं कि सर मेरे घर के साउथ ईस्ट में टॉयलेट है, क्या मैं जला लूं? अरे टॉयलेट के अगल बगल में कहीं जगह होगी वहां जला लो। कई लोग बोलते हैं सर मेरा पोर्च आ गया, तो घर के अंदर जला लो, साउथ ईस्ट में जला लो। कई बोलेंगे कि सर मेरा किचन है, तो किचन में जला लो, कोई दिक्कत नहीं है। कई बोलेंगे मेरा स्टोर रूम है, कई बोलेंगे मेरा मेन डोर है, कई बोलेंगे सर मेरा साउथ ईस्ट कटा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है। आप मन में एक भाव तो लेके आओ कि ये दिशा मेरी साउथ ईस्ट है। अब कई बोलेंगे सर साउथ ईस्ट क्या होता है, तो हिंदी में बोलते हैं अग्निकोण, ठीक है, इंग्लिश में कहते हैं साउथ ईस्ट, और शॉर्टकट में हम लोग ऐसे ही बोलते हैं। अब फिर भी आपको दिशा नहीं समझ में आ रही है तो क्या करेंगे, आप अपना मुख पूर्व की तरफ कर लीजिए, घर के सेंटर पे खड़े हो जाइए, घर के सेंटर पे खड़े हो जाइए, अपना फेस पूर्व की तरफ करिए, राइट हैंड साइड, और ऐसे इसका जो बीच का आएगा, या आप हर व्यक्ति के मोबाइल में कंपास होता है, हर व्यक्ति के मोबाइल में, तो घर के सेंटर पे खड़े हो जाओ, कंपास से साउथ ईस्ट देख लो और वहां जाके दीपक जला दो। कब जलाना है? शाम को छह बजे के बाद, मतलब सूर्य अस्त के समय। ये आप करो, नियम से करो, यकीनन आपके जीवन में चीजें पुशअप होने लगेंगी, चीजें अच्छी होने लगेंगी। यहां तक तो मैंने पुराने वाले वीडियो में रेमेडी दे दी थी। नहीं, यहाँ पर जो इन्होंने लिखा है किसी ने, महिलाओं को पीरियड्स के समय में, तो वो पांच दिन आप अवॉइड कर लीजिए, घर में आप किसी और से जलवा लीजिए।
कभी भी जला सकते हैं, रोज जलाना है। इसके लिए कोई दिन नहीं है, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, ऐसा कुछ नहीं है। आज आपको पता चला, कल शाम से जलाना चालू कर दो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है। अब यहाँ पर एक और छोटी सी चीज देता हूँ। ये वाली रेमेडी तो सबने कॉपी पेस्ट कर ली थी, अब ये वाली दी नहीं थी तो मैं ये वाली भी दे देता हूँ। सेम चीज है। जिस जगह पे आप दीपक जलाते हैं उस जगह पे थोड़ा सा घी और एक छोटा सा भीमसेनी कपूर का टुकड़ा जमीन पे गिराना है। एक बूंद घी और एक छोटा सा टुकड़ा भीमसेनी कपूर का वहाँ पे जमीन में गिराना है। ठीक है, भोग के स्वरूप में। साउथ ईस्ट में जो देवता होते हैं उन देवता को भोग के स्वरूप में आपको एक उसी दिए से ही, जैसे ये दिया आपने लिया, इस उंगली से हल्का सा डिप करिए, वहाँ पे एक बिंदी लगा दीजिए घी का और एक छोटा सा टुकड़ा भीमसेनी कपूर का डाल दीजिए। शाम को जलाओगे, सुबेरे तक गायब हो जाएगा वो भीमसेनी कपूर, उड़ जाएगा और फिर आप वहाँ पे पोछा लगा दीजिए, साफ हो जाएगा। बस ये एक अपडेट है। रिजल्ट मिलेगा, बहुत अच्छे से मिलेगा। जिन्होंने, मैंने कहा ना, जिन्होंने कॉपी किया मैं उसका एक स्टेप होगा आगे बढ़ जाऊँगा, फिर ये भी कॉपी हो जाएगा, मैं एक स्टेप और आगे बढ़ जाऊँगा। इतने में ही रिजल्ट मिल जाएगा। ग्यारह बार बोलना, इतने में ही रिजल्ट मिलेगा यकीनन। अभी तक जितने लोगों को रेमेडी मिली है, जितने लोगों ने ये प्रयास किया है, उन सबका प्रयास सफल हुआ है। सबका, सबका हुआ है। अगर सौ लोगों ने किया, सौ तो कम बोल दिया, अगर हजार लोगों ने किया होगा तो उसमें से नौ सौ पंचानवे लोगों को रिजल्ट मिला है। बाकी लोगों को रिजल्ट धीरे से मिलेगा, परंतु मिलेगा जरूर। अब यहाँ पर एक बात आती है सर, क्या ये दिया मैं मंदिर में ही जलाऊं? आपको साउथ ईस्ट में ही जलाना है। अगर आप मंदिर में दिया जलाते हो ना, तो वहाँ पे दिखा दो भगवान को, ऐसे दीप दिखा दो, फिर उठा के साउथ ईस्ट में लाके रख दो। आपको दो दो तीन तीन दिया जलाने की जरूरत नहीं है। अरे सिंपल सी बात है, दो सौ रुपए का खर्चा होगा आपका, सौ रुपए का घी आएगा, पचास रुपए का आपका क्या, बीस रुपए का भीमसेनी कपूर आएगा, पचास रुपए का दिया आएगा, दस रुपए की दालचीनी आएगी, तीन सौ रुपए पकड़ लो। और वो तीन सौ रुपए में अगर आपका तीन लाख का फायदा हो गया तो क्या दिक्कत है? होता ही है। एक बार पिज्जा मत खाना, एक बार बर्गर मत खाना, एक बार कोई महँगी चीज मत खरीदना, करके तो देखो, रिजल्ट मिलता है, यकीनन मिलता है। यूट्यूब यूट्यूब चैनल की वीडियोस के नीचे आप जाके देखना, दिए वाले उपाय में कई लोगों ने तो ये बोला, सर मैंने दो दिन जलाया और मेरे जो मेरे बॉस ने मेरा प्रमोशन बना, मेरा मेरा प्रमोशन हो गया। मैंने दो दिन जलाया, पाँच दिन मैं दिया जलाया आपका देख के वीडियो, मुझे पचास हजार रुपए का फायदा हो गया।
मेरा प्रमोशन हो गया, मेरी सैलरी बढ़ गई, मेरे क्लाइंट बढ़ गए। अब ये दिया कहाँ कहाँ जला सकते हैं, चलो ये भी बात आ गई। आपका अगर व्यवसाय स्थल है तो आप अपने व्यवसाय स्थल में भी जला सकते हैं, ठीक है। आप अपने घर पे तो जलाइए ही जलाइए, अगर आपका व्यापार है तो व्यापार में भी आप जला सकते हैं, ठीक है। तो जहाँ मर्जी वहाँ पे दिया जलाइए, परंतु साउथ ईस्ट में जलाना है। अब ये बात आती है कि सर हम तो बाहर रहते हैं, फॉरेन में रहते हैं, अब क्या करें? तो वहाँ पे आपको कोशिश करिए थोड़ा सेफ्टी से जलाइए, थोड़ा एक चम्मच डालिए, पूरा दिया मत भरिए, भले वो आधा घंटा जले, पंद्रह मिनट जले, परंतु जलाना जरूर है, ठीक है। ये कर लीजिए। अब एक और उपाय देता हूँ बड़ा वाला। जिस भी व्यक्ति को जीवन में नई अपॉर्चुनिटीज नहीं मिल रही है, यह उपाय आज तक आपको कभी यूट्यूब में नहीं मिलेगा, यकीनन है, दावे के साथ कह सकता हूँ। यूट्यूब में क्या, बड़े से बड़े ज्ञानी लोगों ने नहीं दिया होगा, सबने छुपा रखा है, सबने छुपा रखा है। सब अपनी झोली भरना चाहते हैं। मैं भी चाहता हूँ, ऐसा नहीं कि मेरी झोली खाली रहे, मेरी भी भरी रहे, तेरी भी भरी रहे, सबकी भरी रहे, तू भी खुश, मैं भी खुश, सब खुश, ये वाला सिद्धांत है। ये उपाय है, ये उपाय मैंने बताया भी है, मैंने अपने पेड क्लासेस में बताया है, मैं इसको रिपीट कर रहा हूँ। अगर आपके जीवन में कोई अपॉर्चुनिटीज ही नहीं मिल पा रही है, आपका जॉब में प्रमोशन नहीं हो रहा है, अगर आपका व्यापार है उसमें आपको नए क्लाइंट्स नहीं मिल रहे हैं, या फिर आपको नए अवसर, एक लाइन में बोलूँगा, जीवन में अगर नए अवसर नहीं मिल रहे हैं, नई अपॉर्चुनिटीज नहीं आ रही है, जीवन में कुछ नयापन नहीं आ रहा है, व्यापार में क्लाइंट्स कम आ रहे हैं, पैसे का स्रोत रुक गया है, लोगों के साथ संपर्क नहीं हो पा रहा है, लोग आपको धोखा दे रहे हैं, वो सी चीजें ही नहीं हो पा रही हैं, तो आपको कुछ नहीं करना, बस सौ रुपए का खर्चा है। कांच की कटोरी घर के घर में सभी क्या होती है, कांच की कटोरी घर में सभी के घर में होती है, ट्रांसपेरेंट कांच की कटोरी लेनी है, पाँच पीस खजूर या छुहारा, कुछ लोग खजूर बोलते हैं या कुछ लोग छुहारा बोलते हैं, तो पाँच पीस खजूर और पचास रुपए की खसखस। कांच की कटोरी लेनी है, पाँच पीस खजूर और पचास रुपए की खसखस। कटोरी लीजिए, पाँच पीस खजूर उसके अंदर डाल दीजिए और खसखस डाल दीजिए। ये हो गया आपका। अब उस कटोरी को अपने हाथ में ऐसे पकड़िए, जो स्वर चल रहा है उस स्वर में पकड़ना है। अगर आपका चंद्र, वैसे सूर्य स्वर में करेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा, फिर भी चंद्र में भी कर सकते हैं, परंतु सूर्य में करेंगे तो ज्यादा अच्छा होगा। तो जो स्वर आपका चल रहा है, ठीक है, आपने लिया, लंबी गहरी सांस लेना, सांस को होल्ड करना और प्रार्थना करना जो आपकी विश है। आपकी जो विश है, आपकी विश है कि मेरे व्यापार में बहुत अच्छे क्लाइंट्स आ रहे हैं, या मेरा मुझे जॉब की नई अपॉर्चुनिटी मिल रही है, जो आपकी मर्जी है वो विश है। लंबी गहरी सांस लेना, सांस को होल्ड करना, अपने विश मांगना और उस कटोरी वाले कटोरी में जो खसखस और आपने जो खजूर रखा है उसको अपने घर के नॉर्थ की दिशा में रख देना। ठीक है, अब नॉर्थ की दिशा में दो ऑप्शन है। जमीन में रखेंगे तो अति उत्तम, जमीन में अगर रखते हैं तो बहुत अच्छी बात है, फिर भी अगर जगह नहीं है तो आप वहाँ पर सेल्फ वगैरह में रख दो। वैसे जमीन में रखना बहुत अच्छा माना जाता है। ठीक है, और पचास रुपए खसखस मतलब फिफ्टी रुपीज का खसखस, अरे वो पचास ग्राम सौ सौ ग्राम ले लो, दस ग्राम ले लो, कोई उस मैंने फिफ्टी रुपीज का इसीलिए बोला, वो आपकी मर्जी है। ये आप रख दीजिए वहाँ पे, जमीन में रख दीजिए और कुछ चुटकी भर खसखस के दाने उठा लीजिए और नॉर्थ ईस्ट में रिंकल कर दीजिए, बस। वहाँ पे रख दीजिए, रखने के बाद चुटकी भर खसखस उठा लीजिए और वहाँ पर रिंकल कर दीजिए। इतना करना है। एक महीने के बाद, एक महीने के बाद उसको किसी गाय को खिला दो। अगर आपके यहाँ पे गाय नहीं है तो आप उसे किसी डस्टबिन में डाल दो, बहते हुए पानी में प्रवाह कर दो, वृक्ष के नीचे रख दो, कहीं भी कुछ भी कर दो। एक महीने बाद उसको चेंज कर देना, फिर अगेन एक महीने बाद उसको रख देना। इतना ही करना है। नॉर्थ ईस्ट में जो देवता बैठे होते हैं ना, वो जागृत हो जाते हैं। अब यहाँ पे अगेन वही बात आती है कि सर मेरे यहाँ नॉर्थ ईस्ट में, मैं सॉरी नॉर्थ ईस्ट में नहीं, मैं गलत बोल दिया, नॉर्थ में। अब बोलेंगे कि सर मेरे यहाँ नॉर्थ में मेन डोर है, टॉयलेट छोड़ करके बाकी कुछ भी रख दो, वो आपका हेडेक है। अगर बने तो रखना, नहीं बने तो मत रखना। अब बहुत सारे बच्चों जैसे क्वेश्चन आते हैं, सर मेरे वहाँ तो पलंग पड़ा है मैं क्या करूँ, मेरे वहाँ तो अ, अलमीरा रखी है मैं क्या करूँ, मेरे यहाँ ये रखा है मैं क्या करूँ। अगर यूनिवर्स ने व्यवस्था बनाई है तो रख लेना, अगर यूनिवर्स ने व्यवस्था नहीं बनाई है तो ये उपाय आपके काम का नहीं है, दिमाग लगाने की जरूरत ही नहीं है। फिर हम दूसरा करेंगे। ठीक है, कारण क्या होता है, उपाय हर व्यक्ति के लिए डिफरेंट डिफरेंट होते हैं। जिसके यहाँ पे व्यवस्था होती है यूनिवर्स अपने आप उस जगह को व्यवस्थित कर देती है। और जिनके यहाँ व्यवस्था नहीं होती है उनको परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये दोनों उपाय में कोई एक कर लो या दोनों कर लो, दोनों बहुत अच्छे हैं। और यकीनन इसको करने के बाद में आपको जो रिजल्ट आपको मिलेंगे, आप खुद बोलोगे कि अच्छा लग रहा है, मजा आ रहा है, जीवन में जीने का आनंद आ रहा है। ठीक है, तो चलो एक अनाउंसमेंट कर रहा हूं छोटा सा, फिर आप लोगों के क्वेश्चन आंसर लूंगा। अभी अनाउंसमेंट ये है कि 8 अगस्त से मेरी एक मनी मैग्नेट की क्लास स्टार्ट हो रही है। पिछले महीने क्या हुआ था, क्लास मैंने जानबूझकर, इतना टाइट शेड्यूल चल रहा था इसलिए क्लास को हमने 17 तारीख को, 17 जुलाई को हमने करने की कोशिश करी थी। तो उस समय इतनी ज्यादा रश हो गया था, इतने सारे वो हो गए थे, तो हमने उस क्लास को पोस्टपोन कर दिया था। तो 8 अगस्त से हमारी एक मनी मैग्नेट की क्लास स्टार्ट हो रही है। काफी लोग पूछ रहे थे सर मनी मैग्नेट की क्लास कब चालू होगी, कब चालू होगी, तो वो आज मैं आप अनाउंस कर रहा हूँ। 8 अगस्त से मनी मैग्नेट की हमारी एक क्लास चालू हो रही है। उस क्लास में हम क्या-क्या सिखाएंगे वो थोड़ा सा बता देता हूँ 4-5 लाइन में, उससे ज्यादा नहीं बोलूंगा। पहला, धन को कैसे आकर्षित करें। दूसरा, स्टॉक मार्केट में अगर आप ट्रेड करते हो तो किस तरीके से आप स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करोगे जिससे आपको फायदा मिले। तीसरा, अगर कोई व्यक्ति आपका पैसा लेकर रखा हुआ है और वो व्यक्ति पैसा नहीं दे रहा है तो मनी मैग्नेट से आप फंड कैसे वापस ले सकते हो। ठीक है, लक्ष्मी यंत्र को कैसे बनाना है, मंत्र का निर्माण कैसे करना है लक्ष्मी। फिर मोबाइल में ऐसा कौन सा नंबर हम यूज करें, मोबाइल में ऐसा कौन सा वॉलपेपर लगाएं जिससे हम धन को आकर्षित करें। ये जो क्लास होगी सिर्फ और सिर्फ पैसे से ही रिलेटेड होगी। और एक चीज बोलना चाहूंगा, मेरा कोई स्टूडेंट है यहाँ पे मनी मैग्नेट वाला, हैंड रेज करो तो। यकीनन परमात्मा की कृपा से ऐसा होता है, जितने लोगों ने मेरी कोई भी क्लास करी है, मैं इतने दावे से कह सकता हूं, जितने लोगों ने मेरी क्लास करी है, जितनी भी फीस उन्होंने पे करी है, भगवान शिव की कृपा से उसके पीछे एक जीरो अपने आप लग जाता है। अपने आप एक जीरो लग जाता है, भले देरी से लगेगा परंतु लग जरूर जाता है। और मनी मैग्नेट का रिकॉर्ड रहा है, जितने लोगों ने वो क्लास करी है, जितने लोगों ने वो क्लास करी है ना, विद इन फाइव डेज में उन्होंने पैसा पे किया है, उनको थ्री टाइम मिल गया। क्योंकि उसमें जब हम मेडिटेशन करवाते हैं, उसमें यह होता है कि आपके सबकॉन्शियस माइंड में पैसे को लेकर के क्या धारणा है, आपके सबकॉन्शियस माइंड में पैसे को लेकर क्या चीजें बसी हुई है, आप पैसे को किस नजरिए से देखते हैं। उस क्लास को करने के बाद ना आपका नजरिया, आपका रंग, आपका ढंग सब कुछ बदल जाएगा, सब कुछ बदल जाएगा। मतलब इतनी जबरदस्त क्लास होने वाली ये है। तो 8 अगस्त से हमारी एक नई बैच स्टार्ट हो रही है। इसमें सिर्फ और सिर्फ 50 स्टूडेंट ही रहेंगे, उससे ज्यादा मैं नहीं लूंगा। 50 से ज्यादा मैं इसलिए नहीं लूंगा क्योंकि बहुत दिक्कत होती है। तो ओनली 50 स्टूडेंट्स ही रहेंगे। अगर जिनको ज्वाइन करना है वो 9522751515 में मैसेज कर देना, मेरी टीम आपको डिटेल बता देगी। और दूसरी चीज ये है कि क्लास होने के बाद में या फिर कल आप लोगों को उसका टेम्पलेट भी मिल जाएगा, क्या क्या उसमें हम सिखाएंगे। मैंने तो आपको बस गिनती की 4-5 चीजें बताई है। उसमें हम 2 मेडिटेशन करवाते हैं। एक तो ये है कि हमारे सबकॉन्शियस माइंड में पैसे को लेके जो नकारात्मक विचार है उसको कैसे रिलीज करें। अफर्मेशन है कि हम अपने जीवन में किस प्रकार अफर्मेशन दे, माँ लक्ष्मी की कृपा हमें कैसे मिले, यंत्र का निर्माण कैसे करें, बहुत कुछ है। वो टेम्पलेट जो आप देखोगे तो उसमें आपको समझ में आ जाएगा। ठीक है सविता जी, तपेश जी, सविता जी बोलिए।
सर मैं यही कह रही थी कि उस टाइम सर मैं यही बता रही थी कि मनी मैग्नेट की क्लास में मैं थी सर, बहुत अच्छी क्लास थी, बहुत बहुत ही बढ़िया लगा मेरे को।
हाँ बोलिए। मजा आया था?
हाँ जी, हाँ जी सर।
चलिए बढ़िया बढ़िया। तपेश जी बोलिए, अनम्यूट कर लीजिए।
हाँ सर, प्रणाम सर। मैं वो क्लास में सर था और सर उसका परिणाम सर भयंकर मिला है। मैं बहुत जन को सर रिकमेंड भी किया हूँ और उनको भी सर अच्छा फीडबैक मिला है सर।
मजा आया था 7 दिन की क्लास में, आपको मजा आया?
हाँ सर, मतलब बहुत मजा आया सर, उसका कोई मतलब सबसे वर्णन नहीं कर सकते, बहुत मजा आया।
चलिए बढ़िया बढ़िया।
सर मेरा एक डाउट है, पूछ सकता हूँ क्या?
हाँ बोलिए।
की क्लास की थी, उससे मुझे बहुत फायदा हुआ है और मेरे विचारों में एकदम चेंज आ गया है सर।
पैसे को लेके आपके विचार बदल गए होंगे।
हाँ, एकदम बदल गया और मुझे फायदा भी हुआ है सर उससे।
चलिए बढ़िया बढ़िया, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। मैं वही कहना चाह रहा हूँ।
धन्यवाद sir.
Ji ji, thank you thank you.
हाँ हाँ।
मैं दूसरों के लिए इसलिए बोलना चाह रहा हूँ, एटलीस्ट मैं अपने मुंह से बोलूंगा ना तो क्या होता ना, वो बोलते हैं कि आप अपने मुंह से अपनी तारीफ कर रहे हो, अपने मुंह मियां मिट्ठू, अपने को वो जमता, मुझे वो जमता नहीं है। दूसरे बोलते हैं तो थोड़ा सा लगता भी है। जो व्यक्ति एक्सपीरियंस करता है ना उसके दिल से आवाज निकलती है, दिल से। ज्योति जी बोलिए।
हेलो नमस्ते। नमस्ते सर जी।
आपकी आवाज बहुत दूर से आ रही है।
बहुत बहुत अच्छे वो क्लास।
हेलो।
बहुत फायदा मिला है।
आपकी आवाज बहुत दूर से आ रही है।
जी सर, मैं बोलूं?
हाँ बोलिए।
जी, मैं सभी को इस मंच से बताना चाहूंगी कि मनी मैग्नेट की क्लास मैंने भी ज्वाइन की थी और बहुत सारी ब्लेसिंग्स मिली। साथ ही जो सर मेडिटेशन करवाते हैं वो अद्भुत है। मैं फिर कह रही हूँ कि सर की क्लासेस मत छोड़िएगा। आज के युग में ऐसे गुरु मिलना बहुत मुश्किल है और सर बहुत सारी चीजें देते हैं, बहुत ब्लेस करते हैं। लाइव क्लास तो बहुत ही अद्भुत होती है और मेरा अनुभव तो बहुत अच्छा रहा है और मैं बहुत ही जल्दी रिस्ट वॉच भी करने वाली हूँ सर की, मतलब कोई क्लास छोड़ने वाली तो है ही नहीं सर की। तो बहुत बहुत शुक्रिया सर। ओम नमः शिवाय।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए एक दो लोग और अ, बता दीजिए, फिर हम लोग क्वेश्चन आंसर कर लेते हैं।
हेलो।
बोलिए मंजू जी।
सर हम बोले सर हमने भी आपकी मनी मैग्नेट की क्लास करी थी। सर उस टाइम मैं बहुत ज्यादा टेंशन में थी, मेरे घर का लोन काफी लंबा चल रहा था। सर उसको करने के बाद मेरा लोन बिल्कुल खत्म हो गया sir. Thank you so much sir.
अरे क्या बात है, बहुत बढ़िया। मतलब कुल मिला के ये कह सकते हैं कि एक जीरो की जगह पे आपके में तो तीन जीरो लग गए होंगे।
Sir जी सर। नहीं सर, मैं बहुत बड़ी टेंशन से फ्री हो गई हूँ अब इससे।
चलिए बहुत बढ़िया, भगवान शिव की कृपा हुई है उसमें।
Thank you sir.
और आपने जो वो प्रयास, देखो आपने उस चीज को एक विद्या मानकर और उसको सही मार्गदर्शन लेकर किए, रिजल्ट भगवान ने आपको दे दिया।
Thank you.
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
जी सर, थैंक यू.
हम्म।
सर अ, मुझे एक डाउट था सर, पूछूं सर?
ए- एक मिनट रुक जाइए, फिर अभी डाउट सेशन को भी करते हैं, ठीक है। और किसी को कुछ तो नहीं कहना ना मनी मैग्नेट से रिलेटेड, और क्लास का तो कुछ तो नहीं कहना है? एक मिनट, फिर ना हम डाउट सेशन ले लेते हैं। चलो अभी ममता पाल जी बोलो, किसी को कुछ कहना है?
और वो उसकी रिस्ट वॉच की भी। सर पहले तो सब ठीक चल रहा था, लेकिन अब कुछ दिनों से ना।